हेलो फ्रेंड्स वागा थे आपके आपने यूटूब चनल और श्राडी फॉर एक्जामिनेशन में दोस्तो आज हम लोग डिसकस करेंगे उत्पाद सिपाई भर्ति परतिव परिक्षा का जो पेपर टू है जिन कर्णियों पेपर टू में हिंदी लिया है उसका जो सिलेबा स से में से सब्सक्राइब करेंगे सिर्व करते हैं में सबस्क्राइब करने में नहे है मैं ऐ Kilän को सब्सक्राइब करने मैं में चले करें लिए जुरूर करते हैं सब्सक्राइब करने से पहले मंगलेश डबराल जी के बारे में कुछ जान करें लेते हैं जो आपका कविता है कविता के लेखक है उनके बारे में भी जानकाई लेवाना जोर रही है क्योंकि एक्जाम में जो है को सब्सक्राइब कर लेता है उसको अच्छा लगेगा लिखने कि टीरी गडवाल उत्राइचल के काफल पानी गाव में हुआ ठीक है तो इनका जो जना में आपका जो लिखा हुआ है कि टीरी गडवाल उत्राइचल के काफल पानी गाव में हो तो यह याद हो जाना चाहिए क्योंकि यह थोड़ा सा हट के नाम है ठीक है आगे लिखाए कि दिक्षा में है तो देहरादून में हुई मतलब उनका जो शिक्षा हुई वो देहरादून से लिए फिर वो दिल्ली आकर हिंदी पेट्रियट पर्तिपक्ष और आसपास चीक है यह सब पत्रिका हैं दोस्तों उनमें जो वो काम किये फिर भौपाल में आगे लिकावाज दख सब्सक्राइब करने के बाद आज कल वे नेशनल बुक ट्रस्ट से जुड़े हैं अभी जो है वो अर्तमान में नेशनल बुक ट्रस्ट से जुड़े हुए हैं आगे लिखा हुए चलिए वह भी देख लितने लिखा हुए गया मंगलेश डबराल के चार कविता संग्रा प्रकासित हुए हैं यहां पर दिया हुए पहाड पर लाल्टेन घार का रास्ता हम जो देखते हैं और आवाज भी एक जगा है ठीक है ना यह चार जो है उनकी कव प्रकासित हुए है यहां पर दिया हुए तो इनका मतलब यह है कि इन सबसे भी कोस्ता आ सकता है कि पहार पर लाल्टेन किसकी कविता संग्रा है तो जब जानिएगा आपके मंगलेश डवराल का है तो अराम से बना कईएगा ठीक है और जो है उनको अनुवादक के रूप म एक अनुवादक के रूप में ठीक है चुले आगे देखते हैं आगे आपका लिया हुआ है कि मंगलेश जी की कविताओं के भायरती भासाओं के अतरिक्त अंग्रेजी रूसी जर्मन स्पानी पॉलस्की और बल्गारी भासाओं में भी अनुवाद प्रकासित हो चुके हैं इसलिए उसे अनुवादक के रूप में जो है ख्याति प्राप्त है ठीक है आगे लिखा वाई कविता के अतरिक्त वे साहित्य सिरेमा संचार मैध्यम और संसक्रिती के सवालों पर नियमित लेखन भी करते हैं मंगलेश की कविताओं में समंती बोध और पुंजी वादी छ सुख्षम और भासा पारदर्सी पुछा जाए कि उनका जो सुन्दर बोध है वह किस टैप का है तो वह पारदर्सी है ठीक ना यह रहा मंगलेश डबराल जी के बारे में कुछ जो है आपका इन्पोर्टेंस था इसे हम लोग को जानकारी जानना जो रही था तो चलिए सुरू करने से पहले जो कविता है उसके बारे में भी थोड़ा सा मुलों वाइख्या पढ़ लेंगे ताकि याद भी होगा ठीक है चलिए हम लोग देखते हैं दोस्तों यह वाइख्या है कविता का ठीक है जो कविता है आपका संगतकार उसका यह वाइख्या है तो चलिए पीछे से तो उसे जो है संगतकार कहते हैं और उसकी महता को असपश्ट किया है आगे लिखाए कभी करते हैं कि मुईख गायक के गंभीर आवाज का साथ संगतकार अपनी कमजोर किंतु मदोर आवाज से देता है अधिकानसत्य या मुईख गायक का छोटा भाई चेला या जब मुईख गायक गायन करते हैं शुरो की मोहक दुनिया में खो जाता है उससी में रस जाता है तब संगतकार या अस्थाई इस परकार का गाकर समय बांदे रखता है आगे लिखाए कि जैसे वह कोई छूटा हुआ समान संजोकार रख रहा हो जो संगतकार होते हैं वह अ अपनी टेक से गायक को या उन दिनों की याद दिलाता है जब उसके ने सीखना शुरू किया था आगे लिखा हुआ है कि कभी कहते हैं बहुत उची आवाज में जब मुईख गायक का स्वर उखड़ने लगता है और गलाब बैठने लगता है तब संगतकार अपनी कोमल स्वर्को साहियोग पड़न करता है हिस समय उसके आवाज में घिजजक्षे भी कि कहीं उसका स्वर मुईख गायक के स्वर ना जया है जो इस बत की चींता होती होती कि जो modular है वंदे को समवान देता है इसका मतलब यह नहीं है आप लिखा हुआ है के सा करने का मतलब य नीची रखकर मुख्यगायक को सम्मान देता है इसका मतलब यह है कि जो मुख्यगायक होता है उनकी आवाज को जो है उनको सम्मान के लिए जो है वह अपने आवाज को धीमी करके गाते हैं इसे कभी ने महांता बताया है ठीक है ना तो दोस्तों यह कुछ वाइक्षा थी जन्म कब हुआ था ठीक है तो उनका जन्म जो है आपके उनेश्चो अर्तालीस में हुआ है ठीक है नाइंटी फोटी एट में मंगलेश डवराल जी का जन्म जो है नाइंटी फोटी एट में हुआ है और उनका जो जन्म है दोस्तों आपका उत्रांखन में हुआ है टीरी ग तो तेखे लिखा वासे रहे थी लिखावा था उनका जो हम लोग के नंबर सी डेह रादुन से ठीक है चलिए आगे देखते हैं आगे आपका लिखावाई नंबर फॉर नंबर फॉर दिली में मंगलेश डबराल ने किन पत्रिकाओं में काम किया है देखिए यहां पर दिया गया है क्योंकि दूस्तों सारे के साथ जो है इन्पोर्टेंस कोस्टन है इसलिए इसलिए मंगलेश डबराल ने किन पत्रिकाव में काम किया दिखा हुआ हिंदी पेट्रियोट परतिपक्ष असपास तो यह तीनों में जो है उन्होंने काम किया इसल है यह कोशन बन रहा है ठिगा न तो उन्होंने यह सहायक संपाधक के रूप में कायो किया है तो इसका राइटर सुझ आपका नंबर ई कशायक संपाधक है चलिए है आगे देखते हैं यह घ़े दूस्तों नंंबर 6 नंबर 6 से इलाबाद लखणाउ और परकासित किस कुछ समय के लिए आगे देखते हैं आगे आपका नंबर सवेन नंबर सवेन है उन्हें सो तिरासी स्वी में किस अखबार में मंगलेश डबराल ने साहित्य संपादक का पद सम्हाला था ठीक है दोस्तों कुछ ऐसा रहता है कि कोस्टन में भी एंसर रहता है जिदी कोस्टन इस तरह पूछ दिया जाए कि जन सत्ता अखबार में मंगलेश डबराल ने किस वर्स जो है साहित संपादक का पद सम्हाला था तो इसलिए वर्स को भी याद करना जोर रही है ठीक है ना तो मंगलेश डबराल ने किस टीवी चनल में संपादन काईर किया देखिए ये एक समपादक तथा साहित्यकार के अतिरिक मंगलेश डबराल किस छेत्र में विख्यात थे देखिए तो यहां पे जब आप आपका अनुवादक के रूप में ठीक ना अनुवादक के रूप में जो है विख्यात थे मंगलेश डवराल जी संपादक और सहितिकार के अत्रिक ठीक है तो आगे देखते हैं आपका नमबर टेन ठीक है तो इसका जो है चार चार कविता संग्रा जो है प्रकासित हो चुके हैं उनमें से है आपका पहाड पर लाल्टेन एक दूसरा है आपका घर का रास्ता तीसरा है आपका हम जो देखते हैं और चोथा है आवाज भी एक जगा है ठीक ना यह जो है चार कविता संग्रा है है इनका चलिए आगे देखते हैं आगे आपका नंबर 11 नंबर 11 दोस्तों मंगलेश डबराल के कविता संग्रा कौन से हैं ठीक है तो यहां पर देखे दिया हुआ है आपका नंबर ए है आपका पहाड पर लाल्टे तथा घर का रास्ता हम जो देखते हैं अवाज भी एक जग तो यहां पर दिया हुआ है शिर्फ ए याँ तो था भी दोनो दोस्तों इसका राइट असलेगा आपका नंबर डी ए तो था भी दोनो ठीक ना क्योंकि साही तकाद्वी पुरुसकार्च से जो समाजित किया गया था ठीक है चलिए आगे देखते हैं आगे है आपका नंबर 13 दोस्तों मंगलेश डबराल की भासा केसी है ठीक है न तो वो आपके पारदर्सी है दोस्तों मंगलेश डबराल की भासा है वो पारदर्सी है तो इसका राइट असलेगा आपका नंबर बी चलिए आगे देखते हैं आगे है 14 वरतमान में मंगलेश डबराल की संस्था से ज था है चल 살아 Pig purple आघिर क्या नमबर 15 गायन में मूइख गायक का। साथ को न देता से यहां से कि दूस्तों लोग Tampa है उसका comes शूरू हो रहा है के संगतकार कविता है उसका यहां पर कॉस्टन है कि गायन में मूएख गायक का साथ कौन देता है तो जो संगतकार होता है उसी के बारे में ये पूरा का पूरा जो है कविता बताया गिया है तो संगतकार इसका राइट अनुस्तों जाएगा जो संगतकार होते हैं वो मुईख गायक के साथ देते हैं पीछे सो जो है वो जब गाते हैं उसको दोहराते है गायक के बच्पन का साथी कोन होता है? टो गायक का जो है, बच्पन का साथी आपका संगतकार होता है? इसका राइटन सुझेगा आपका नंबर B आगे देखते हैं अगला है नंबर 18 संगतकार किसे अकेला नहीं होने देता है तो मुख गायक को जो है संगतकार अकेला नहीं होने देता है मुख गायक को ठीक है ना इसका राइटन सुझेगा आपका नंबर C चलिए आगे देखते सेंटेंस था उसमें यह दिया हुआ था कि अपनी अवाज को जो है नीचे रखकर जो है मुखी गायक को सम्मान देता है उसे कहते हैं संगतकार से यह कविता है कविता का नामी यह संगतकार ठीक है तो इसका आगे देखते हैं आगे है आपका नमबर 20 अगला है नमबर 20 संगतकार सिर्षक कविता किस कवी की है तो दोस्तों यह आपका मंगलेश डबराल जी के है जो हम लोग पढ़ रहे हैं और यहां पर उप्षन दिया है रितुराज तो रितुराज जी का जो कविता है वो आपका कन्यादान है निराला जी का जो कविता है निराला जी सुरिकांत्री पाठी निराला जो हम लोग का विशे सुची में है जो सिलेवस है शितीज भाग्टु में जो नंबर 5 चेप्टर है वो है उसमें उनका दो कव है तो यह जो है आगे चलते हैं आगे है अपका number 21 no 21 मंगलेश डबरालने इत्ता Karen काम नहीं किया तो यहां पर दिया हुआ है अमृति परभात में काम किया है जंसत्था में सव्षपार सभ्था मियं क्या है साहरा सुमय क्या है तो इत्वारी पत्र साव रिपर तो साहित सम्पादा का समाला आगे आगे से कौन सी कविता मंगलेश डवराल की है पहाड पर लालटेन घर का रास्ता हम जो देखते हैं ये सभी तो तो इसका राइट रिक दोस्तों आपके यह सभी होगा ठीक है ना और दोस्तों यहां पर जो है थोड़ा सब मैं आप लोगों को एक चीज बता दे रहा हूं यहां पर जो इस तरह का जो कोशन्स था देखे यहां पर जिसकी यहां पर लिखा वाई की अपनी आवाज नीची रखकर कोन मुखि गायक को संबान देता है ठीक है ना तो मैं आपको बता दू कोशन इस टाइब का ने रहे गा थोड़ा से मैं गलती कर दिया है इसको टाइब करने में यहां पर लिखा रहेगा जब यहां पर इसे लिखा रहेगा कि प्रस्तुत कायवि संगतकार में अपनी आवाज नीची रखकर कोन मुखि गायक को समान देता है क्योंकि आपको यह कैसे पता चलेगा कि कि किस कविता के बारे में कह रहा है ठीक है तो यह वाप लिखा रहेगा लेकिन फिर भी आप बढ़ किछला जो भी आपका वीडियो चेप्टर है उसका भी वीडियो अपलोड हो चुका है तो जो भी अभी तक चलने को सब्सक्राइब नहीं किया है मैं फिर से रिक्वेस्ट करना चाहूंगा कि प्लीज चलने को सब्सक्राइब करें बागल के बैल आक्यम को जरू दबाएं ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूंगा वह आप तक तुरंत पहुचेगी ठीक है दोशलों दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में